Hello everyone, welcome back to my channel. So I am Gautam Jolly and you are watching Gautam Jolly YouTube channel. So in this video I will tell you top 3 best new Android apps. So watch the end of the video. So without waste any time, let's get started. First number is the name of the apps iOS 16 lock screen. काफ़ी ज़्यादा यूनिक ऐप्स है और इस ऐप्स की मदद से आप अपने किसी भी android फ़ोन में iOS 16 का लॉक स्क्रीन को इंस्टॉल कर सकते हो। सिंपली इस ऐप्स को आपको ओपन करना है। अगर तुम इस ऐप्स को डाउनलोड करना चाहते हो गूगल प्ले स्टोर पर सर्च करना होगा iOS 16 lock screen और इस ऐप्स को डाउनलोड करने के बाद फर्स्ट टाइम जब ओपन करोगे तो तुम्हें एक परमिशन देना होगा जिसका नाम है display over other app. Simply आपको लॉन्ग प्रेस करना है और थोड़ा सा कहें तो स्क्रॉल डाउन करना है और स्क्रॉल डाउन करने के बाद iOS 16 lock screen apps को चूज करना है। चूज करने के बाद आपको इस परमिशन को सिंपली इनेबल कर देना है। अब इसे इनेबल करने के बाद आपको यहाँ पर क्या करना होगा, देख सकते हैं नोटिफिकेशन का भी एक परमिशन मांगा जा रहा है, तो मैं सिंपली इस पर क्लिक करूंगा और फिर से इस ऐप्स को सिंपली सिलेक्ट करूंगा iOS 16 lock screen और इस परमिशन को मैं यहाँ पर सिंपली इनेबल करूंगा। सारे परमिशन को इनेबल करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे अच्छे लॉक स्क्रीन देखने को मिल जा रहे हैं। यहाँ पर आपको ऐड न्यू लॉक स्क्रीन का भी बटन दिखाई देता है, जहाँ पर आप अपना एक पर्सनल लॉक स्क्रीन को क्रिएट कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर बहुत ही अच्छे अच्छे डिफिडेट में दिए गए हैं, तो मैं सिंपली इसको सिलेक्ट करूँगा एंड डन वाले बटन पर क्लिक करूँगा। अब डन वाले बटन पर क्लिक करने के बाद चलिए मैं अपने फ़ोन के लॉक स्क्रीन पर आपको दिखाता हूँ कि मेरा स्मार्टफोन में iOS 16 का लॉक स्क्रीन सेट हुआ है या फिर नहीं हुआ है। तो मैं अपने फ़ोन का भी लॉक स्क्रीन देखा और अभी आप देख सकते हैं कि मेरे फ़ोन में iOS 16 का लॉक स्क्रीन सेट हो चुका है, जो काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है। जहां पर हम अपने टाइम को देख सकते हैं, रैम को देख सकते हैं, आपका कौन सा फ़ोन का मॉडल नंबर है जिसे भी आप देख सकते हैं। काफ़ी ज़्यादा यूनिक ऐप्स है, तुम इस ऐप्स को एक बार चेकआउट कर। सेकेंड जो ऐप्स है उसके लिए आपको जाना होगा गूगल प्ले स्टोर पर और वहाँ पर तुम्हें सर्च करना होगा वॉल्यूम स्टाइल कस्टम कंट्रोल। काफ़ी ज़्यादा यूनिक ऐप्स है और इस ऐप्स को डाउनलोड करने के बाद आपको सिंपली ओपन करना होगा। ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको एक परमिशन देना होगा। ऊपर में आपको एक स्टार्ट का बटन दिखाई देगा। इस स्टार्ट वाले बटन पर क्लिक कर देने के बाद आपको एक्सेसिबिलिटी सर्विस का परमिशन देना होगा। डाउनलोडेड ऐप्स में जाइए, वॉल्यूम स्टाइल को चूज कीजिए और इस परमिशन को सिंपली आप इनेबल कर दीजिए। इस परमिशन को इनेबल करने के बाद आपके फ़ोन में वॉल्यूम पैनल चेंज हो जाएगा। जैसे कि तुम देख सकते हो मेरे फ़ोन में अभी कुछ इस तरीका का वॉल्यूम पैनल है जो अच्छा नहीं लग रहा है। मैं चाहूँ तो इस वॉल्यूम पैनल को बहुत ही अच्छा तरीका से चेंज कर सकता हूँ। जैसे कि देख सकते हो इस परमिशन को मैं यहाँ पर सिंपली इनेबल कर दिया हूँ। अब इनेबल करने के बाद मेरे सामने यहाँ पर देख सकते हैं बहुत ही अच्छे अच्छे वॉल्यूम पैनल देखने को मिल जा रहे हैं, जैसे कि iOS Android 12। अगर मैं iOS को सिलेक्ट करूँगा तभी तुम देख सकते हो मेरे फ़ोन में iOS का वॉल्यूम पैनल सेट है, जो काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है। लेकिन मैं अगर इस वॉल्यूम पैनल को चेंज करना चाहूँ तो सिंपली मैं क्या करूँगा, प्ले स्टोर में जाकर के फिर से इस ऐप्स को ओपन करूँगा और यहाँ पर मुझे बहुत ही अच्छे अच्छे वॉल्यूम पैनल देखने को मिल जा रहे हैं। मैं android 12 का वॉल्यूम पैनल बहुत ही ज़्यादा पसंद करता हूँ। android 12 का वॉल्यूम पैनल मैंने चूज कर लिया और अभी तुम देख सकते हो मेरे फ़ोन में android 12 का वॉल्यूम पैनल देखने को मिल रहा है। तो इस तरीके से काफ़ी ज़्यादा अच्छा ऐप्स है। अगर तुम इसे डाउनलोड करना चाहते हो तो गूगल प्ले स्टोर पर सर्च करके तुम इस ऐप्स को एक बार डाउनलोड कर लेना।
Third number is the name of the apps. उसके लिए तुमको जाना होगा गूगल प्ले स्टोर पर और वहाँ पर तुम्हें सर्च करना होगा स्वैप नो रूट। इस ऐप्स की मदद से आप क्या कर सकते हैं कि आप अपने स्मार्टफोन में रैम को बढ़ा सकते हैं। अगर आपके फ़ोन में 4 GB RAM है तो उसे 8 GB में बदल सकते हैं, यानी कहें तो आपका स्टोरेज जो है कम जाएगा और रैम बढ़ जाएगा।
समझ गए हो? तो अगर तुम ऐसा करना चाहते हो तो तुम अपने फ़ोन में सिंपली इस ऐप्स को डाउनलोड कर लेना गूगल प्ले स्टोर से। डाउनलोड करोगे तो तुम्हारे पास कुछ इस तरीका का इंटरफेस होगा। यहाँ पर आपको थोड़ा सा वेट करना होगा क्योंकि थोड़ा सा आपके फ़ोन को एनालाइज करेगी। एनालाइज करने के बाद डिफ्यूजर के रूप में यहाँ पर देख सकते हैं आपको 512 MB यहाँ पर आपको डिफ्यूजर के रूप में दिया गया है। आपको पता होना चाहिए 1000 MB मिलकर 1 GB में आपका कन्वर्ट होगा। तो सिंपली मैं 1000 MB यहाँ पर क्रिएट किया, अनक्रिएट शेप पर मैं क्लिक किया, स्वैप हो चुका है। यानी आप देखो यहाँ पर दिया गया है when creating swap file 1000 MB। Simply आप यस पर क्लिक कीजिए। यहाँ पर फाइनली हो चुका है swap not swap file successful created. Okay पर सिंपली आपको क्लिक कर देना है। अब आपका 1 GB RAM और भी बन चुका है, जिसके चलते आपका फ़ोन थोड़ा सा फास्ट चलेगा। तो अगर आप ऐसा करना चाहते हैं तो इस ऐप्स को एक बार चेकआउट।